Hello everyone, welcome to my channel. Hanumanji का रोल कलयुग में, कलयुग के अंत तक बना रहेगा, क्योंकि राम जी के आदेश पर उन्हें यहीं पर रहना है और कलयुग के अंत में जब पूरी दुनिया, पूरा ब्रह्मांड एक नए रूप में चेंज हो जाएगा, तभी hanumanji को भी इस दुनिया से मुक्ति मिलेगी, यानी वो फिर से सतयुग में चले जाएंगे। तो राम जी के आदेश का पालन करते हुए आज hanumanji कहाँ पर विद्यमान हैं, क्या कर रहे हैं और क्यों उन्हें बेड़ियों में जकड़ कर एक जगह रखा गया है, कौन सी है उस जगह का नाम जहां hanumanji को बेड़ियों में कैद करके रखा गया है, आज यही मेरे वीडियो का टॉपिक है। बेड़ी वाले हनुमान, या जिन्हें कहते हैं दूसरा जिनका नाम है, जिस मंदिर का नाम है दरिया महावीर मंदिर। इस मंदिर का निर्माण कब हुआ था, कैसे हुआ था, क्यों hanumanji को जंजीरों में जकड़ा गया, क्यों उन्हें दरिया महावीर मंदिर का नाम दिया गया, उस मंदिर का नाम, ये सब कुछ आज मैं डिटेल्स आपको अपने वीडियो में बताऊंगी, क्योंकि hanumanji के साथ कल्कि जी का भी बहुत गहरा संबंध रहेगा। एंड में उनको भी कल्कि अवतार को यानी hanumanji को बहुत अधिक मदद पहुंचानी है, क्योंकि उनके पास होंगी वो अष्ट सिद्धियां जिनका उपयोग वो कलयुग के अंत तक समय-समय पर करते रहेंगे। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए मैं शुरुआत करती हूँ अपने वीडियो की। इस बारे में कि उन्हें जंजीरों में क्यों जकड़ कर रखा गया है, सबसे पहले ये जान लीजिए कि उनका मंदिर आखिर है कहाँ। जंजीरों वाले यानी बेड़ी वाले hanumanji का मंदिर, जिसे दरिया महावीर मंदिर भी कहते हैं, ये पुरी में स्थित है, ओडिशा राज्य के पुरी शहर में, जहां पर कि जगन्नाथपुरी का मंदिर है, Jagannath धाम, जिसे कलयुग का बैकुंठ धाम कहते हैं, क्योंकि वहां पर साक्षात श्री कृष्ण जी रहते हैं। द्वापर युग खत्म होने के बाद श्री कृष्ण जी ने जब वो बैकुंठ चले गए, वहां से उन्होंने Jagannath में ही अपना फिर से कलयुग में निवास स्थान बना लिया। कहते हैं साक्षात रूप से आज भी श्री कृष्ण का दिल वहां धड़कता है, यानी वहां पर जो मूर्ति है Jagannath जी की, Jagannath यानी क्या, जगत के नाथ, यानी श्री कृष्ण भगवान जो है वहां पर साक्षात उनका दिल जो है वो Jagannath मूर्ति के अंदर कहा जाता है कि रखा गया है। और इस मंदिर की महिमा दूर दूर तक फैली हुई है। शंकराचार्य ने भी यहाँ पर गोवर्धन मठ का निर्माण किया और इस मंदिर को आसपास, इस मंदिर के आसपास चारों तरफ समुद्र है, लेकिन कहते हैं ये समुद्र आज किसी भी तरह से इस मंदिर में प्रवेश नहीं कर पाता। कारण क्या है? कारण इसकी रक्षा का भार hanumanji के कंधों पर है। इसके बारे में दो अलग-अलग कहानियां हैं। पहली कहानी ये है कि hanumanji को इसलिए बेड़ियों में जकड़ कर रखा गया और उनका मंदिर का निर्माण किया गया क्योंकि अक्सर वो उनके ऊपर Jagannath जी का जब मंदिर का निर्माण हुआ तो कहते हैं कि तीन बार, तीन समय, थ्री इंसिडेंट्स ऐसे हुए जबकि समुद्र मंदिर के अंदर चला गया, यानी प्रवेश कर गया और पूरा मंदिर जलमग्न हो गया था। तो Jagannath जी बहुत परेशान हो गए थे। लाख समझाने के बावजूद भी समुद्र मंदिर में आना बंद नहीं कर रहा था, यानी समुद्र का पानी मंदिर के अंदर घुस जाता था। तो Jagannath जी ही उन्होंने क्या किया कि hanumanji को रक्षा का भार दिया, यानी समुद्र को आने से रोकने के लिए मंदिर के अंदर hanumanji को ये जिम्मेदारी दी गई कि तुम यहीं पर जंजीरों में जकड़ कर, अ, पड़े रहो और समुद्र की रक्षा करो, यानी समुद्र से मंदिर की रक्षा करो, समुद्र का प्रवेश मंदिर में ना होना पाए। तो उन्हें जंजीरों में क्यों जकड़ा, जकड़ा गया, सवाल ये है। इसलिए क्योंकि वो समय-समय पर अपनी लालच रोक नहीं पाते थे। किस प्रकार की लालच? Jagannath जी को देखने की या मंदिर में आने की। ये पहली कहानी मैं बता रही हूँ, एक और कहानी इससे जुड़ी हुई है। तो वो देख के अपने, अपनी लालच को रोक नहीं पाते थे। समय समय पर वो मंदिर में आ जाते थे। जैसे ही वो मंदिर में आते थे या वहां से हटते थे तो क्या होता था कि समुद्र जो है वो आराम से चला जाता था फिर से मंदिर के अंदर, और Jagannath जी इससे परेशान हो गए थे। तीन बार ऐसा हुआ कि समुद्र ने अपने पानी के द्वारा Jagannath Mandir को नुकसान पहुंचाया था, उसका नुकसान किया था। Jagannath जी जो वास्तव में श्री कृष्ण जी हैं, उनको बहुत अधिक क्रोध आया कि लाख समझाने के बावजूद भी समुद्र रुक नहीं रहा है, बार-बार मेरे मंदिर में प्रवेश कर रहा है। इस और hanumanji वो भी मंदिर में आ जाते हैं मेरे दर्शन के लिए, इसलिए hanumanji को उन्होंने क्रोध में आकर जंजीरों में जकड़ दिया और कहा कि यहीं पर तुम्हें रहना है, यहीं पर तुम्हारा मंदिर और यहीं पर तुम्हें इसी मंदिर में रहना है और समुद्र के किनारे पड़े रहना है और कलयुग के अंत तक तुम्हें यहीं रहना है और समुद्र से मेरे मंदिर की रक्षा करनी है। एक तो कहानी ये हो गई, इसलिए बेड़ी वाले हनुमान वहीं आज तक पड़े हुए हैं। दूसरी कथा ये है कि रामचंद्र जी के आदेश पर रामचंद्र जी ने ही उन्हें जगन्नाथपुरी की जिम्मेदारी का भार सौंपा था, लेकिन लालचवश रामचंद्र जी के अयोध्या में अक्सर hanumanji समुद्र को से रक्षा नहीं करते थे जगन्नाथपुरी की, बल्कि वो पहुंच जाते थे अयोध्या राम के दर्शन लेने के लिए। जहां जहां भी राम जाते थे उनको उनके दर्शन पाने के लिए आतुर hanumanji वहां पहुंच जाते थे। और जैसे ही hanumanji समुद्र के तट से गायब होते, समुद्र पहुंच जाता Jagannath Mandir के अंदर। इससे राम जी ने ये आदेश दिया कि अब तुम्हें वहीं पर रहना है और चलो मैं तुम्हें वहां पर जंजीरों में बांध कर रख दूंगा। तो दूसरी कहानी के मुताबिक रामचंद्र जी ने ही hanumanji को समुद्र के अंदर, समुद्र के तट पर जंजीरों में बांध दिया और वहीं पर बाद में लोगों ने एक छोटा सा मंदिर बनाया। और कहते हैं कि ये hanumanji की मूर्ति ऐसी है जिसका मुंह थोड़ा सा टेढ़ा है। ऐसा लग रहा है जब Jagannath जी या राम जी उनको बांध कर जा रहे थे, जंजीरों में जकड़ कर जब जा रहे थे उन्हें छोड़कर, तब hanumanji ने तब तक राम जी को देखते रहे या Jagannath जी को देखते रहे जब तक कि वो आंखों से ओझल नहीं हो गए। तो इतना अधिक प्यार राम जी का उनके मन में था, राम जी के लिए, मतलब hanumanji के मन में राम जी के लिए इतना अधिक प्यार था कि अंतिम समय तक वो राम जी को देखते रहे। ये दूसरी कहानी के अकॉर्डिंग है। और पहली कहानी, Jagannath जी ने अपने मंदिर में समुद्र को आने से रोकने के लिए hanumanji को बेड़ियों में रखा और बेड़ियों में जकड़कर वहीं पर छोड़ा कि अब तुम्हें समुद्र से मेरे मंदिर की रक्षा करनी है। और तब से लेकर आज तक hanumanji बेड़ियों में जकड़े हुए हैं और वहां पर दरिया महावीर मंदिर या Bedi Wale Hanuman ji, वहां पर जो मंदिर बना हुआ है पुरी के किनारे, यानी समुद्र तट के किनारे, लोग जो जहाँ जाते हैं जगन्नाथपुरी के दर्शन करने, तो ये Bedi Wale Hanuman ji का दर्शन करना भी नहीं भूलते। अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि उन्हें बेड़ियों से कौन आजाद कराएगा, कल्कि अवतार का रोल इसमें क्या होगा, कल्कि अवतार किस प्रकार वहां पहुंचेंगे, क्योंकि जहां श्री कृष्ण और जहां राम, वहां कल्कि अवतार भला कैसे ना पहुंचे। तो अगला वीडियो इंतजार कीजिएगा एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, जो डिपेंड होगा हमारे अगले, अ, वीडियो के ऊपर कि किस प्रकार का इंटरेस्टिंग वीडियो मैं आप लोगों को देने जा रही हूँ कल्कि अवतार और hanumanji के बारे में, कि किस प्रकार ये बेड़ी वाले हनुमान आजाद होंगे, क्या कल्कि अवतार ही उन्हें आजाद करवाएंगे और आजाद करवाएंगे तो क्यों आजाद करवाएंगे। ये सारे टॉपिक्स मैं कवर करूंगी अगले वीडियो में। तब तक बने रहिएगा, मेरे वीडियो को देखते रहिए और सपोर्ट देते रहिए, क्योंकि आपके सपोर्ट की मेरे चैनल को जरूरत है। Thank you very much for watching my video.